तूल एजबिशन डिपार्टमेंट के दोरा बहुत ही एक अच्छा इनिशेटी है नव सितंबत को पुंच से यातरा शुरूई थी तो शांती और अहिंसा का संदेश देटे हुए सरधर्मा सुंभाब का संदेश देते हुए यातरा पुंच, राजोरी, रियासी, उधुंपूर, डोडा, किष्टवाराट से होते हुए यहां से यातरा अलग-अलग जोन से होते हुए सांबा और फाइनली जाके जम्मू में टिजेगर बनने इसका समापन होगा यह बहुत ही अच्छा इंशड़, जो जोप्तोबर जाके समापने वाला है यह बच्चों के लिए क्या मैसे रहेगा आप माई जो बच्चे हैं जैनरेशन हैं जैनरेशन हैं जानली जी के जीवनी हैं उनमें किस परकार बच्चों के एक दास्तिन दिया आगे इस देश के बजूद करने हैं समाज में कुरूद बच्चे हमारा पभिष्य हैं और बच्चे जिस तरह से बढ़ चल की चात्रा में भाग ले रहे हैं इससे यह प्रदित होता है कि हमारे फूचर के गांधिवाद के ब्रेंड बेस्टर भी हैं कि हमारे समाज में सत्य आहिंसा को पड़ावा देंगे और एक अच्छी समाज की सर्क्चना करेंगे विश्प में और भालत में शांती का संदेश दैंगे हमारा स्कूल एज़ुकेशन दिपार्टवमेंट जे एक्सक्थम्चर में महात्मा गांदी जी की वर्थ अन्वर्स्री मनाने जा रहे हैं ये शांती यात्रा 9 सेप्टमबर को पुरानी पुंच से होती हुई रियासी, रिजोरी, रामबन, उदोंपुर, किश्वार, डोड़ा और कल से बायाच्छतर गला जिसकी कुठुवा में एंटर हुई है ये जात्रा इसका उदेशिये देश भर में जो बापु जी का सपना था और जिसके लिए उन्होंने अपनी जान त्यागी थी इस देश के लिए वो है पीस, नानवालेंस, अनटचबिलिटी और उस आधार पे ही आज हम ये स्कूल अजूकेशन डिपार्टमिन्ट की तरफ से बच्चु को साथ लेके शांती जात्रा निकालने जा रहे हैं ये जात्रा नोज सेटमबर से ही चल रही है और ये दो अक्तूबर को टीचर भवन जमू में पहुंचेगी और कल्मीनेशन बहांते होगी कठूबर को टीचर नोज से बायाबनी बसोली महानपूर और राथ को ये जात्रा इसका जो नाइट स्टे था वो बसंत पूर हैस्टिंदी में था आज सुबा नो बजे गोवर्मेंट मिडल स्कूल चक्शेकर से ये यात्रा रुबाना हुई दूसरा पड़ाओ यहांपे हमारे डिसी साफ के आफिस में था चुँके वो आज किसी मीटिंग के दोरान बज़ा से आज जमू चले गए अडिशनल साफ आ रहे हैं इसके बाद हम काली बड़ी मिडल स्कूल में जाएंगे मात्रम जब चक्शन रहेगा राद मता की जए बंदे मात्रम जब चक्शन रहेगा याम जब चक्शन रहेगा